डियर स्टूडेंट, आज हम जनरल करैक्टरिस्टिक्स ऑफ solvent, विलायकों के सामान्य लक्षण के बारे में पढ़ेंगे, जो कि BSc part second inorganic chemistry के सिलेबस में। बच्चों, इससे पहले हम जो है विलायकों के जो है फिजिकल प्रॉपर्टीज और विलायकों के प्रकार, टाइप्स ऑफ solvent, इसके बारे में हम जो प्रीवियस लेक्चर है उसमें हमने पढ़ा था। आज हम इनके जनरल करैक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ेंगे और इस जनरल करैक्टरिस्टिक्स में इनके जो हम जो है जो लेंगे फिजिकल प्रॉपर्टीज। आज हम लेंगे इनकी कौन सी फिजिकल प्रॉपर्टीज। ठीक, अब इस फिजिकल प्रॉपर्टीज को, को पढ़ने के लिए हम यहाँ पर जो है भौतिक और रासायनिक फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को पढ़ने के लिए हम यहाँ पर जो है सबसे पहले हम इनका जो वन बाई वन जो है यहाँ पर डिस्कस करेंगे। क्या है वन बाई वन जो है इन चीज़ों को डिस्कस, सॉरी फिजिकल प्रॉपर्टी के साथ साथ हम केमिकल प्रॉपर्टी भी पढ़ेंगे और उसको वन बाई वन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखिए, जो अकार्बनिक यौगिक जो होते हैं वो जनरली आयनिक प्रकृति के होते हैं और इसमें जो इन इस इनके अंदर जो आयनिक इनके अंदर ये जो है आयनिक विलायकों में सामान्यतः या पोलर सॉल्वेंट्स के अंदर ये घुलते हैं। तो अब ये आयनीकारक विलायकों की विभिन्न भौतिक और रासायनिक गुणों के आधार पर यह निर्णय किया जा सकता है कि किन किन अभिक्रियाओं को किन किन विलायकों में सफलतापूर्वक संपन्न करवाया जा सकता है। ठीक है, अतः अब हम आयनिकारी विलायकों के कुछ भौतिक, कुछ प्रमुख भौतिक और रासायनिक गुणों के बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं इनके फिजिकल प्रॉपर्टी। देखिए, इस फिजिकल प्रॉपर्टी के अंदर इनके मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, दूसरा डाइपोल मोमेंट, द्विध्रुवा गुण, और तीसरा यहाँ पर जो है डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, फिर इनकी इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस, विद्युत चालकता, फिर इनमें विस्कोसिटी, श्यानता, प्रोटॉन एफिनिटी, प्रोटॉन बंधुता के बारे में हम फिजिकल प्रॉपर्टी में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखिए, हमने पहले पूर्व में जो लेक्चर था उसमें हमने पढ़ा था कि जो, जो हमारे आयनिक जो सॉल्वेंट्स हैं उनके जो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट है वो सामान्यतः क्या है, कम होने चाहिए। पढ़ा था हमने। अगर मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट्स के मान यहाँ पर कम है, द्रवावस्था में रेंज जो है परास ज़्यादा है, तो वो विलायक जो है जो है उत्तम विलायक होता है या वो विलायक अच्छा विलायक होता है और उसमें रिएक्शन जो है आसानी से संपन्न हो जाता है। तो यहाँ पर इनमें मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट के बारे में हुआ। अब आता है दूसरा पॉइंट यहाँ पर आता है विलायकों के डाइपोल मोमेंट्स, द्विध्रुव आघूर्ण के मान, वैल्यूज। देखिए हम जानते हैं कि एक आयनिक अथवा ध्रुवीय अणु के विपरीत आवेश और उनके मध्य की दूरी के गुणनफल को हम उस जो है उस अणु का क्या बोलते हैं, द्विध्रुव आघूर्ण। Mu is equal to E into D, E that is the उस पर आवेश और डी उनके मध्य की दूरी। अब किसी बंध में जितनी अधिक ध्रुवता या जितनी अधिक द्विध्रुव आघूर्ण होगा वह पदार्थ उतना ही अधिक द्विध्रुव आघूर्ण होगा, उस पदार्थ का उतना ही अधिक क्या होगा, डाइपोल मोमेंट, डाइपोल मोमेंट की वैल्यू होगी। तो जो डाइपोल मोमेंट है की वैल्यू है वाले विलायक हैं, उच्च डाइपोल मोमेंट की वैल्यू रखने वाले जो solvent है वो, वो अगर वो किसी पदार्थ को अगर घोलते हैं या उनमें वो आयनिक पदार्थ घुलते हैं तो कौन सा आयनिक पदार्थ किसके अंदर ज़्यादा घुलेगा, उसके अंदर ज़्यादा घुलेगा जिसके डाइपोल मोमेंट का मान ज़्यादा है। ठीक है, कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि डाइपोल मोमेंट की वैल्यूज पर, मानव पर भी इनकी विलयता जो है प्रभावित होती है। जैसे जैसे जो है डाइपोल मोमेंट का मान ज़्यादा होगा उसकी विलयता का मान बढ़ेगा और उसके अंदर से जो ऊर्जा मुक्त होगी, विलायकन ऊर्जा जो मुक्त होगी, ज़्यादा अधिक मात्रा में विलायकन ऊर्जा होगी मुक्त होगी, जिससे वो जो है बहुत जल्दी जो है विलय हो जाएंगे, सॉल्यूबल हो जाएंगे। इसी प्रकार से जो विलायकों का थर्ड पॉइंट है यहाँ पर आता है, थर्ड प्रॉपर्टी आती है डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। देखिए डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट के मान जो है आयनिक विलायकों के लिए जिस विलायक के डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान ज़्यादा होता है उसे हम अच्छा विलायक मानते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर लें कि जल है, उस जल के अंदर डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान 80 होता है, लगभग 80 होता है, और अमोनिया है उसके डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान है जो लगभग 22 होता है। तो यहाँ पर जल को जो है आयनिक यौगिकों के लिए क्या माना जाता है, एक उत्तम विलायक माना जाता है। किसकी तुलना में? अमोनिया की तुलना में। और क्यों है? क्योंकि इसके डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान जो है ज़्यादा है। और डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या है?
डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का जो मान है वो हम जो है F बराबर Q plus Q minus और E epsilon R square. Q plus Q minus क्या है? धनायन और ऋणायन पर आवेश है। आर उनके मध्य की क्या है? दूरी है, ऑब्लिक है ए आर का मतलब मध्य की दूरी अगर ज्यादा होगी और आप अगर मध्य की दूरी कम है और आवेश ज्यादा है तो उसके डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान ज्यादा होगा, और अगर डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान ज्यादा है तो वो एक उत्तम विलायक यहाँ पर होगा और वो किसी आयनिक कंपाउंड्स को घोलने में ज़्यादा सक्षम होगा। या हम इसका कंक्लूजन ये निकालते हैं कि विलायक के लिए डाइइलेक्ट्रिक स्थिरांक का मान जितना अधिक होगा वह उतना ही उत्तम विलायक के रूप में कार्य करेगा। जल के, जैसा कि मैंने बताया अभी इससे पहले, जल का डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का मान अमोनिया से ज़्यादा है, इसलिए जल एक डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह बच्चों कि डाइइलेक्ट्रिक विलायकों की डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के मान से विलयता प्रभावित होती है। नेक्स्ट यहाँ पर आती है इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस, विद्युत चालकता। विलायकों में स्वतः आयनीकरण का गुण होता है, अतः ये विद्युत के क्या है, चालक होते हैं, और इनके विद्युत चालकता के मानों में इन विलायकों में स्वतः आयनन की मात्रा का ज्ञान होता है। किसी विलायक में जितना अधिक आयनन होगा उस विलायक में उतनी ही आसानी से एसिड बेस रिएक्शन संपन्न हो जाती है। कहने का मतलब अगर विलायक में विद्युत चालकता ज़्यादा है तो वो विलायक भी अच्छा विलायक होगा या उत्तम विलायक होगा, ठीक है। वो या उसमें आयनीकरण गुण जो है स्वतः ही उसमें आयनीकरण का गुण आ जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर फिजिकल प्रॉपर्टीज में हम लेते हैं विस्कोसिटी, श्यानता। देखिए किसी द्रव के विलायक के लिए श्यानता का एक अत्यंत महत्वपूर्ण गुण है, जैसे जल है, अल्कोहल है, द्रव अमोनिया आदि ऐसे द्रव है जो पर्याप्त तरल फ्लूइड होते हैं, जबकि निर्जलीय जैसे H two S O four है, अल्कोहल है आदि काफी विस्कस गाढ़े होते हैं। तो रासायनिक अभिक्रिया को संपन्न कराने के लिए कम श्यानता वाले द्रव अधिक सुविधाजनक होते हैं। अधिक श्यानता वाले द्रवों में अपक्षेपण या क्रिस्टलीकरण या छानने आदि की प्रक्रिया काफी कठिनाई से संपन्न होती है। कहने का मतलब जिस विलायक के अंदर श्यानता का मान कम है वो द्रव जो है अधिक केमिकल रिएक्शन कराने में या विलय, विलयता में विलय कराने में अधिक सुविधाजनक होगी। कहने का मतलब है विलायकों की श्यानता के मान, विस्कोसिटी के मान पर भी उन वो विलयता निर्भर करती है या विलायकों के गुणों को श्यानता भी प्रभावित यहाँ पर करती है। नेक्स्ट यहाँ पर लेते हैं प्रोटॉन बंधुता, प्रोटॉन एफिनिटी।
देखिए प्रोटॉनी विलायक, प्रोटॉनी विलायकों में प्रोटॉन बंधुता का गुण, देखिए प्रोटॉन एफिनिटी किसमें होगी, इसको पहले समझ लीजिए। प्रोटॉन एफिनिटी उन विलायकों में होगी जिसमें प्रोटॉन होगा, H plus होगा, और ये अम्लीय क्षारीय व्यवहार प्रभावित होता है उसका, H plus देगा या लेगा तो प्रोटॉनिक, प्रोटॉन एफिनिटी वहां निकलेगी। अब जल की तुलना में अमोनिया की प्रोटॉन बंधुता का मान अधिक होता है। जल की तुलना में किसका, अमोनिया की प्रोटॉन बंधुता का मान अधिक होता है, अतः एसिड एमाइड जल में दुर्बल क्षार की भांति व्यवहार करता है, जबकि द्रव अमोनिया में उसका व्यवहार क्या हो जाता है, अम्लीय होता है। कहने का मतलब अगर हमने यहाँ पर C H three C O N H two और एच टू की से रिएक्शन कराई तो ये प्रोटॉन एक्सेप्टर है यहाँ पर, तो इसने एच एक्सेप्ट कर लिया, किसने, इसने एसिड एमाइड ने, वो सॉरी एसिड एमीन ने, तो यहाँ पर एसिटामाइड ने कर लिया, यहाँ पर क्या है एच प्लस, तो यहाँ पर हमारा जो बना वो C H three C O N H three plus plus O H minus बना यहाँ पर। इसी प्रकार से प्रोटॉन दाता जो है C H three C O N H two plus N H three, तो यहाँ पर C H three C O N H minus और यहाँ बना आपका एन एच फोर प्लस। तो अब देखिए अमोनिया से जब आपने रिएक्शन कराई तो इसका एच प्लस निकल गया और अमोनिया ने इसको ग्रहण कर लिया, ठीक है। तो ये जो है एक रिएक्शंस के अंदर जो है C H three C O N H two proton दे रहा है, एक में यहाँ पर प्रोटॉन ले रहा है, ठीक है। तो ये प्रोटॉन एफिनिटी पर भी इसका नेचर है या विलय पदार्थ का अम्लीय या क्षारीय व्यवहार प्रभावित होता है, प्रोटॉन बंधुता का गुण भी काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर जो हम पॉइंट्स ले रहे हैं वो नेक्स्ट हम ले रहे हैं फिर इसकी इन विलायकों की जो है केमिकल प्रॉपर्टीज, ठीक है। इस केमिकल प्रॉपर्टी के अंदर देखिए इनके अम्लीय और क्षारीय गुण, एसिडिक एंड बेसिक प्रॉपर्टीज देखेंगे यहाँ पर। दूसरा हम देखेंगे इसमें जो है, दूसरा है हम देखेंगे इनमें ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग प्रॉपर्टीज और ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज। अब सबसे पहले हम आते हैं एसिडिक और बेसिक प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्वेंट्स। विलायकों के रासायनिक गुण उनमें विलय किए जाने वाले पदार्थों के रासायनिक गुणों को भी प्रभावित करते हैं। अब जो है ये समझ रहे हो, अब इसमें एसिडिक और बेसिक जो प्रॉपर्टी है, देखिए पदार्थों के अम्लीय और क्षारीय गुण विलायकों की प्रति, प्रगति पर बहुत निर्भर करते हैं। अम्ल तथा क्षारों के, के सामान्य विलायक सिद्धांत general theory of solvent system के अनुसार विलायकों के धनायनों को मुक्त करने वाला पदार्थ अम्ल और विलायकों के ऋणायन को मुक्त करने वाला पदार्थ क्षार कहलाता है।
ठीक है, और ये जो ब्रॉन्स्टेड और लॉरी ने एक सिद्धांत दिया था, एक प्रोटॉन दाता एक प्रोटॉन एक्सेप्टर। प्रोटॉन दाता होगा वो एसिड होगा और जो प्रोटॉन एक्सेप्टर है वो होगा यहाँ पर क्षार। तो फॉर <laughs> यहाँ पर हम रिएक्शन ले रहे हैं, जैसे एसिटिक अम्ल की रिएक्शन हमने वाटर से कराई, तो जब एसिटिक अम्ल की रिएक्शन हम वाटर से कराते हैं तो यहाँ पर एसीटेट बना C S three C double O H minus और C S three O plus, C S three O plus बना। तो देखिए इस एसिटिक अम्ल ने यहाँ से H plus दिया और इस वाटर ने H plus को यहाँ पर क्या किया, एक्सेप्ट किया। ठीक है, तो ये जो एसिटिक अम्ल है ये H plus दे रहा है, इसलिए एक्ट एज ए एसिड, और ये H2O है, ये जो है यहाँ पर उदासीन था, लेकिन इसने यहाँ पर ये H plus को ग्रहण किया। तो रिएक्शन के अंदर जो है इसका मतलब है तो उदासीन, लेकिन ये, ये एज ए बेस, एक वीक बेस की भांति इसका व्यवहार हो गया है यहाँ पर। इसी तरीके से हम यहाँ पर लें, हम यहाँ पर एसिटिक अम्ल लें और अमोनिया लें, तो देखिए एसिटिक अम्ल और NH3, तो इस एसिटिक अम्ल ने यहाँ पर H plus दिया और अमोनिया ने उस H plus को यहाँ पर क्या किया, एक्सेप्ट किया। तो एसिटिक अम्ल यहाँ पर जो है एक एसिड है और अमोनिया यहाँ पर एक क्या है, बेस है। और एसिटिक अम्ल, ध्यान देना, एसिटिक अम्ल चूंकि अमोनिया का क्षारीय नेचर है यहाँ पर, बेसिक नेचर है, इसलिए ये एसिटिक अम्ल एक्ट, एक्ट एज ए यहाँ पर किसकी व्यवहार करेगा, स्ट्रॉन्ग एसिड की भांति व्यवहार करेगा। दूसरे रिएक्शन में देखिए आप C S three C double O H और उसकी रिएक्शन हमने एच एफ से कराई। अब देखिए एच एफ विलायक है यहाँ पर और इसका नेचर अम्लीय है, और अब और जनरल वे में हम मानते हैं कि एसिटिक अम्ल भी अम्लीय होता है, लेकिन सी एच एच एफ में अम्लीय जो गुण है वो एसिटिक अम्ल से कई गुना ज्यादा है, इसलिए क्या होगा, ये जो एच एफ है वो एच प्लस देगा और इसको एसिटिक अम्ल यहाँ पर ग्रहण करेगा, इसलिए यहाँ कंपाउंड हमारा बना C S three C double O H two plus और एफ माइनस। कहने का मतलब एसिटिक एसिड एच एफ के साम-, सामने किसका व्यवहार करेगा, क्षार का व्यवहार करेगा। तो यहाँ पर H plus दे रहा है और H plus ले रहा है, और कौन सा H plus दे रहा है, जो H plus दे रहा है वो एसिड है और जो H plus को ले रहा है वो बेस है। ठीक है, तो इस तरीके से तो अम्लीय और क्षारीय गुण हो गए। अगर हम कुछ जैसे इसी प्रकार हम देखते हैं कि एक ही पदार्थ विलायक की प्रकृति बदलने पर विभिन्न व्यवहार कर रही है। देखिए विलायक एक ही है यहाँ पर, लेकिन पदार्थ बदल दिया आपने तो इसकी जो है उसकी जो प्रकृति है वो भी यहाँ पर बदल। एसिटिक अम्ल एक्ट एज एसिड, किसके सामने एसिड का व्यवहार कर रहा है, अमोनिया के सामने, और एच एफ के सामने किसका व्यवहार कर रहा है, क्षार के सामने। तो इस तरीके से यहाँ पर ये एग्जाम्पल दिया, जैसे H N O three H two O का एग्जाम्पल दिया यहाँ पर, है ना, एच एन ओ थ्री और H two S O four दिया है यहाँ पर। तो देखिए ये एच यहाँ पर, तो ये इसमें कहने का मतलब है यहाँ पर कौन सा अम्ल है, अम एक ही पदार्थ अम्ल जैसा व्यवहार भी कर सकता है और क्षार जैसा व्यवहार भी कर सकता है, वो डिपेंड करेगा जो है दूसरे पर। इसी प्रकार से कुछ आते हैं लिविंग solvent और डिफरेंशियल solvent, समायनन विलायक होते हैं। समायनन विलायक में जैसे सी एच सी एल ओ समायनन विलायक, यहाँ देखिए यहाँ पर किसी विलायक में विलायक और उसमें विलय पदार्थ की अम्ल और क्षार की सामर्थ्य बहुत अधिक अंतर हो तो कई प्रबल अम्ल और क्षारों की सामर्थ्य बराबर सी हो जाती है, तो वो समायन यहाँ पर ये दिया है, एग्जाम्पल्स दिए हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर जो है हम नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी ले रहे हैं वो ले रहे हैं इसकी ऑक्सीड ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग। देखिए जल शीघ्रता से अपचित होकर हाइड्रोजन मुक्त करता है और अमोनिया शीघ्रता से ऑक्सीकृत होकर नाइट्रोजन मुक्त करती है। अतः विद्युत रासायनिक श्रेणी इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में जो तत्व हाइड्रोजन से ऊपर आते हैं उनका उपयोग यदि जलीय विलयन में किया गया तो वे किसी पदार्थ की अपेक्षा जल को अपचित कर देगी। इसी प्रकार यदि द्रव अमोनिया में किसी ऐसे अभिकारक और ऐसे ऑक्सीकारक का उपयोग किया जाए जो वैद्युत रासायनिक श्रेणी में नाइट्रोजन से नीचे आता हो तो वह किसी अन्य पदार्थ की अपेक्षा ब्लैक अमोन, अमोनिया को ही ऑक्सीकृत करने लगेगा। अतः ब्लैक की प्रकृति किसी ऑक्सीकारक या अपचयन अभिक्रिया को उत्पाद की प्रकृति को भी प्रभावित करती है। जैसे यहाँ पर एग्जांपल दिए यहाँ पर C O plus H two बराबर H two C O three, S O two plus H two बराबर H two S O three, N H three plus H two बराबर N H four O H. विलायकों की प्रति किस प्रकार की विलयता को भी प्रभावित करती है। किसी विलायक में अणु में यदि विलय पदार्थ और अणुओं विलय पदार्थ के अणुओं से क्रिया करेंगे तो स्वाभाविक रूप से उनकी विलयता में वृद्धि हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ये दिए S C O two, S O two और एन एच थ्री आदि जल में विलयशील है क्योंकि ये जल के साथ क्रिया करके विलयशील पदार्थ बनाएंगे। तो इस प्रकार से जो है हमने यहाँ पर विलायकों के जो है केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ी और उस केमिकल प्रॉपर्टीज में उनके अम्लीय और क्षारीय गुण पढ़े। फिर हमने पढ़ा उनके ऑक्सीकारक और अपचायक गुण पढ़े यहाँ पर। तो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you. Dr.H.S.Goswami, government college Kota.